Neemuch की लाल माटी भी जंग आज़ादी की गवाह रही है। इस Neemuch की लाल माटी को आंदोलन की भूमि कहा गया है। अठारह सौ सत्तावन की गोली जब मेरठ में चली थी तो Neemuch में भी बगावत का बिगुल बजा था और अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक Neemuch में लगातार आंदोलन चलता रहा। Neemuch में कई ऐसी ऐतिहासिक इमारतें हैं जो कि आज़ादी की गवाह है। देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट।
आज़ादी के आंदोलन में Neemuch की लाल माटी का अहम योगदान रहा है। Neemuch की लाल माटी जंग आज़ादी की गवाह रही है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से लेकर लेकर 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन तक Neemuch की लाल माटी ने आज़ादी में अपना बलिदान दिया। इतिहासकार बताते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जहां पहली गोली मेरठ में चली थी, उस आंदोलन का असर Neemuch तक हुआ था और Neemuch में अंग्रेजों की क्राउन रिप्रेजेंटेटिव फोर्स में भारतीय जवानों ने बगावत की। इतिहासकार बताते हैं कि अंग्रेज फौज में तैनात मोहम्मद अली बेग ने Neemuch में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत कर तिरंगा थाम लिया था। उनके बाद अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ Neemuch में आवाज़ बुलंद हो गई थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद शुरू हुआ आज़ादी का आंदोलन निरंतर चलता रहा। अंग्रेजों की छावनी होने से Neemuch में आज़ादी के दीवाने हंसते हंसते फांसी के फंदे पर झूल गए। Neemuch सिटी के शहीद पार्क में स्थित वटवृक्ष आज भी बलिदान की कहानी कहता है। इस वटवृक्ष के नीचे सैकड़ों देशभक्तों को फांसी पर लटका दिया गया था। Neemuch सिटी की आज जो कोठी स्कूल है वह अंग्रेजों के समय जेल हुआ करती थी। इसी जेल में एक कुआं है जहां आज़ादी के दीवानों को अंग्रेज उल्टा लटका कर सजा देते थे। Neemuch कैंट की यादव मंडी आज़ादी के आंदोलन की मुख्य केंद्र थी। चौरसिया अस्पताल के पास एक कमरे में आंदोलन की रणनीतियां बना करती थी। आज़ादी के आंदोलन के गवाह के रूप में बहुत से स्थान है। आइए नजर डालते हैं Neemuch के ऐतिहासिक स्थानों पर और स्मारकों पर जो आज़ादी की याद दिला।